Education to all YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। आज की वीडियो में हम फिर से प्रीवियस पेपर JNVU का डिस्कस करेंगे। ये B.A B.Ed 1st year का पेपर है जो 2020 में आया था। आज हम Political sci का पेपर लेंगे। ये पेपर 1 है जिसमें, अ, जिसका नाम है पॉलिटिकल थ्योरी, राजनीतिक सिद्धांत। ये 3 घंटे का पेपर है और ये 70 नंबर का, 3 घंटे और 70 नंबर का पेपर है। इस प्रश्न के बारे में बात करें, इसका पेपर पैटर्न के बारे में बात करें तो ये 3 भागों में डिवाइड है। पहला है प्रश्न पत्र 3 भागों में विभाजित होगा, जिसमें भाग अ, भाग ब और स। भाग अ में कुल 10 प्रश्न होंगे और प्रत्येक प्रश्न 1 अंक का होगा। फिर दूसरा है भाग ब, इसमें कुल 5 प्रश्न करने हैं और प्रत्येक प्रश्न 6 अंकों का होगा। इसकी सब सीमा 250 है। भाग स 5 प्रश्न होंगे, प्रत्येक इकाई में से एक प्रश्न पूछा जाएगा और कुल 3 प्रश्नों का आपको उत्तर देना है। इसकी अधिकतम शब्द सीमा 500 होगी। पेपर शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि बीए 1st year के जो विद्यार्थी है उनके लिए भी ये पेपर समान रूप से उपयोगी है, क्योंकि 1st year में भी, अ, 1st year में B.A B.Ed और बीए का दोनों का पॉलिटिकल पेपर एक जैसा है, उन दोनों का कोर्स एक जैसा है। अब हम बात करते हैं पार्ट अ 10 क्वेश्चन के बारे में। पहला है उत्तर व्यवहारवाद क्या है, दूसरा है आगमनात्मक पद्धति क्या है। यहाँ पे आ ग है, इसमें गलती से यहाँ पे प्रिंट हो गया तो। तीसरा है राज्य की उत्पत्ति के सामाजिक समझौता सिद्धांत के किन्हीं दो विचारों के, अ, विचारकों के नाम लिखिए। अगला है चौथा, राज्य के आवश्यक कार्य बताइए। आवश्यक कार्य का मतलब होता है कि ऐसे कौन से कार्य राज्यों के होते हैं जिनको करना अनिवार्य होता है, नहीं तो राज्य का अस्तित्व संकट में पड़ जाता है। जैसे आंतरिक अशांति से निपटना, बाहरी सुरक्षा करना। फिर है संप्रभुता से आप क्या समझते हैं, किसी देश द्वारा अपने निर्णय स्वयं लेना, किसी दूसरे राष्ट्र पर निर्भर न होना। तीसरा है, छठा है समानता का अर्थ बताइए। सातवां, शक्ति और सत्ता में क्या संबंध है। फिर आठवां है राजनीतिक समाजीकरण को परिभाषित करें। आनुपातिक प्रतिनिधित्व क्या है। शक्ति पृथक्करण सिद्धांत का सिद्ध-, प्रसिद्ध प्रतिपादक कौन था, वह किस देश का था। अब भाग ब यूनिट पहली, सिद्धांत के क्षेत्र की विवेचना कीजिए। अथवा में है राजनीतिक विज्ञान के परंपरागत एवं आधुनिक दृष्टिकोण में अंतर स्पष्ट कीजिए।
अब हमारी दूसरी यूनिट है, राज्य का आधार इच्छा है, शक्ति नहीं है, अथवा में है राज्य से आपका क्या तात्पर्य है, राज्य के कार्यों का वर्णन कीजिए। राज्य के कार्य में एक तो आवश्यक कार्य है और दूसरा ऐच्छिक कार्य है, इनके बारे में आपको बताना है। फिर है यूनिट तीसरी, अधिकारों का क्या अर्थ है, इसके विभिन्न सिद्धांतों का वर्णन कीजिए। और अथवा में स्वतंत्रता के विभिन्न, विभिन्न स्वरूप, मतलब आर्थिक स्वतंत्रता, राजनीतिक, धार्मिक, राजनीतिक स्वतंत्रता, सामाजिक स्वतंत्रता। फिर है यूनिट पांचवी, राजनीतिक संस्कृति के विभिन्न आधार क्या है और अथवा में शक्ति का अर्थ एवं उसके विभिन्न स्रोतों का वर्णन कीजिए। यूनिट पांचवी, लोकमत, लोकतंत्र और लोकमत अंतर संबंध पर टिप्पणी लिखिए। अगला है क्वेश्चन अथवा में उसके अल्पसंख्यक प्रतिनिधित्व की अवधारणा पर टिप्पणी लिखिए। अब भाग सी की बात करते हैं हम। पहला सातवां क्वेश्चन है इसका, उत्तर व्यवहारवाद की आधारभूत विशेषताएं बताइए तथा उत्तर व्यवहारवाद परंपरावाद की और कदम एक कदम में। फिर आठवां है हर्बर्ट स्पेंसर द्वारा प्रतिपादित राज्य के सावयव सिद्धांत का वर्णन कीजिए। सावयव सिद्धांत का मतलब है कि राज्य को एक शरीर के रूप में तुलना की गई है, शरीर के रूप में इसकी तुलना की गई है हर्बर्ट के द्वारा। अगला है समानता से क्या अभिप्राय है, इसके विभिन्न प्रकार बताइए। इसके भी वही प्रकार है जो स्वतंत्रता के प्रकार है, जैसे सामाजिक समानता, आर्थिक समानता, राजनीतिक समानता। फिर है राजनीतिक समाजीकरण का अर्थ और विशेषताओं का वर्णन कीजिए। अगला ग्यारहवां क्वेश्चन है इसका, अनुपाती प्रतिनिधित्व का अर्थ समझाइए तथा इसके गुण व दोषों का वर्णन कीजिए। ये तो ये था पॉलिटिकल का पेपर नंबर वन। अब हम पॉलिटिकल के पेपर नंबर सेकंड के बारे में बात करते हैं।
इस पेपर का नाम है इंडियन गवर्नमेंट एंड पॉलिटिक्स। ये भी तीन घंटे का और सत्तर नंबर का है। इसके भी वही पेपर पैटर्न है जो पहले वाले का था। अब सीधे हम प्रश्नों के बारे में बात करते हैं। पहला प्रश्न है, संविधान की प्रारूप समिति के सदस्यों के नाम लिखिए। नीति निर्देशक तत्वों का क्या अर्थ है? राष्ट्रपति को कौन निर्वाचित करता है? प्रधानमंत्री का कार्यकाल लिखिए। फिर है पांचवा, संसद के संयुक्त सत्र की अध्यक्षता कौन करता है? न्यायिक सक्रियता से आप क्या समझते हैं? न्यायिक सक्रियता का मतलब होता है कि न्यायालय द्वारा, जुडिशरी द्वारा कुछ ऐसे मामलों में स्वतः संज्ञान लेना और अपने न्याय देने में सक्रिय रूप से भागीदारी निभाना। फिर है संघ राज्य के विवाद के मुद्दे लिखिए।
अगला है राज्यपाल की स्वविवेकी शक्तियों का क्या अर्थ है, फिर क्षेत्रीय दल क्या है का क्या अर्थ है और मिलीजुली सरकार का अर्थ बताइए, लिखिए। फिर है भारतीय संविधान की प्रस्तावना लिखिए। आपको इसमें सबसे पहले प्रस्तावना नहीं लिखनी है, इसकी प्रस्तावना के बारे में बताना है, प्रस्तावना को क्यों शामिल किया गया, फिर प्रस्तावना के बारे में लिखना है और फिर उसका क्या महत्व है उसके बारे में बताना है। फिर अगला है संविधान के मौलिक कर्तव्य, इसमें भी आपको कर्तव्य क्या होते हैं, किस भाग में कर्तव्य है, कितने कर्तव्य है, कब शामिल किए गए, फिर कर्तव्यों के बारे में बताना और फिर ये बताना है कि कर्तव्यों का क्या महत्व है, कितने ज़रूरी है कर्तव्य। फिर है यूनिट दूसरी, प्रधानमंत्री की स्थिति का वर्णन कीजिए और अथवा में है मंत्रिपरिषद के संगठन व शक्तियों का वर्णन कीजिए। अब है हमारी यूनिट तीसरी, लोकसभा के अध्यक्ष की शक्तियां व स्थिति का वर्णन कीजिए। अगर आपको ऐसे लोकसभा की शक्तियां और स्थिति का याद नहीं रहती है तो आप लोकसभा के जो अध्यक्ष है श्रीमान ओम बिरला जी, तो आप उनको देखकर उनके हिसाब से हम जब उन्हें देखते हैं तो हमें पता चल जाता है वो कैसे कार्य करते हैं। और वैसे भी वर्तमान में बहुत सुर्खियों में रहते हैं किसी न किसी काम की वजह से। अथवा मैं न्यायिक पुनरावलोकन के अधिकार का वर्णन कीजिए। जैसा कि हम जानते हैं कि कार्यपालिका के अवैध का, कार्यपालिका के कानूनों को अवैध ठहराने के लिए, कानूनों का पुनर्मूल्यांकन करने के लिए न्यायपालिका द्वारा जिस अधिकार का प्रयोग किया जाता है उसे न्यायिक पुनरावलोकन कहा जाता है। फिर है यूनिट पांचवी, संघ राज्य वित्तीय संबंधों का वर्णन कीजिए। अथवा में है राज्यपाल की स्थिति का वर्णन कीजिए व दोषों का वर्णन कीजिए। बहुदलीय व्यवस्था, जैसे एक देश में बहुत सारे दलों का होना, अब उस दल का क्या प्लस पॉइंट है और क्या माइनस पॉइंट है वो बताना है। अगला है भारतीय राजनीति में जाति की भूमिका का वर्णन कीजिए। पहले आपको बताना है कि जाति क्या होती है, भारत में जाति का कितना प्रभाव है और कब कब ऐसे मौके आए जब जाति ने राजनीति को बहुत ज़्यादा प्रभावित किया है। फिर अगला है पार्ट सी, भारतीय संविधान के लक्षणों का वर्णन कीजिए। लक्षण हम जानते हैं, मौलिक कर्तव्य है, मौलिक से अधिकार है, नीति निर्देशक तत्व है, उनकी विशेषताओं के बारे में इसमें बात करनी है, बात लिखनी है। फिर है राष्ट्रीय आपातकालीन शक्तियों का वर्णन कीजिए। जैसा कि हम जानते हैं कि अनुच्छेद तीन सौ बावन, तीन सौ छप्पन और तीन सौ साठ के तहत राष्ट्रपति को विशेष शक्तियां मिली है, जिससे वो आपातकाल की घोषणा करता है। किन परिस्थितियों में कैसे वो आपातकाल की घोषणा करते हैं, कब तक वो वैध रहेगा, इसके बारे में आपको पूरा लिखना है। फिर यह भारत के निर्वाचन आयोग के संगठन व कार्यों का वर्णन कीजिए।
अगला है राज्यों की स्वायत्तता की मांग का मूल्यांकन कीजिए। वर्तमान में भी जो राज्य है वो चाहते हैं कि केंद्र की तुलना में उन्हें ज़्यादा स्वायत्तता मिले, कार्य करने की ज़्यादा आज़ादी मिले और समय समय पर वैसी मांग भी करते हैं। दक्षिण भारत के कुछ राज्य है या फिर उत्तर भारत के भी एक दो राज्य केंद्र की तुलना में ज़्यादा आज़ादी चाहते हैं। फिर है राजनीतिक के अपराधीकरण पर लेख लिखिए। राजनीतिक के अपराधीकरण का मतलब हम जानते हैं कि कुछ ऐसे अपराधी होते हैं तो चुनाव जीत कर संसद विधानसभा में पहुंच जाते हैं और फिर वहाँ से अपने गलत कामों को अंजाम देते हैं या फिर गलत कार्य जारी रखते हैं। तो अपराधीकरण क्या होता है, कौन कौन से समय पर अपराधियों को ऐसा शरण दी गई है संसद द्वारा या फिर चुनाव में खड़े हुए। तो ये था पेपर वन और पेपर टू जिसका हमने विस्तार से इसमें वर्णन किया है। आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएगा और आपको और कौन से सब्जेक्ट के प्रीवियस पेपर चाहिए ये भी हमें ज़रूर बताएगा। धन्यवाद।